Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? आज हम दिन के खाने में बनाने जा रहे हैं कढ़ी और चावल। तो कढ़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ी के पकौड़ा बनाएँगे। तो इसके लिए हम बेसन लिए हैं, उसमें नमक, हल्दी, जीरा, मरीच, धनिया सभी मसाले डाल के और खाने वाला सोडा डाल करके, पानी डाल करके इसे अच्छे से मिलाएँगे। इसको करीब हम पाँच मिनट तक फेंटते रहेंगे ताकि ये स्पॉन्जी हो सके और इसे एक ही डायरेक्शन में फेंटना है। तो हमारा पाँच मिनट हो गया है तो अब हम इसे गरम तेल में इसे तल लेंगे। तो छोटी छोटी इसकी बूंदी बना करके इसको तलेंगे। तो ये जब तक ये फ्राई होता है तब तक हम सारे सब्जियाँ धो करके रख लिए हैं, जैसे प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन। और ये देखिए इसका कलर पूरा चेंज हो गया है मतलब पूरी तरह से पक गया है। तो अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। इसे ज़्यादा ज़्यादा कड़ा नहीं करेंगे, अगर ज़्यादा कड़ा हो जाएगा तो ये फिर स्पॉन्जी नहीं होगा, बिल्कुल टाइट हो जाएगा। तो हम इसे एक तरफ रख लेते हैं। तब तक ये हमारा धोया हुआ जो प्याज, लहसुन, अदरक है वो सब हम काट लेंगे। तो सबसे पहले हम प्याज काट लिए हैं, फिर हम टमाटर को हम छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे। तो सभी को हम अच्छे से धो करके छोटे-छोटे बारीक काट लिए हैं। अब हम अदरक लहसुन को भी इसे इस तरह से इसका पेस्ट बना लेंगे। सभी को, सभी अदरक लहसुन को इस तरह से पेस्ट बनाने के बाद अब हम इसके कढ़ी के लिए इसका ग्रेवी तैयार करेंगे। तो थोड़ा सा हम दही लिए हैं, उसमें एक चम्मच बेसन लिए हैं और इसे अच्छे से पानी डालकर, एक गिलास पानी डालकर इसे अच्छे से मिला लिए हैं। गैस पे कढ़ाई गर्म होने के लिए चढ़ाए हैं। तब तक कढ़ाई गर्म होता है तब तक हम चावल चढ़ा लेते हैं। तो चावल हम एक गिलास चावल लिए थे, तो इसमें दो गिलास पानी डाल डाल दिए हैं। तो ये तब तक हम इधर चावल बना लेंगे, क्योंकि जब तक कढ़ी बनेगा तब तक हमारा चावल बन के तैयार रहेगा। तो हम एक कढ़ाई गरम गर, मेरा कढ़ाई गरम हो गया है, तो उसमें अब हम फोड़न डालेंगे, सरसों, जीरा और हींग डालेंगे, क्योंकि हींग का स्वाद बहुत अच्छा आता है। आप कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं, लेकिन अभी मेरे पास कड़ी पत्ता नहीं था तो हम कड़ी पत्ता नहीं डाले, उसकी जगह तेज पत्ता डाले हैं। और अदरक लहसुन डाल करके और प्याज डाल के इसे अच्छे से थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे और उसे उसमें टमाटर डाल देंगे। जो कटा हुआ हमारा टमाटर था ना, उसे डाल दिए हैं। अब इसमें सारे मसाले डालेंगे, नमक, हल्दी, मिर्च, जीरा, धनिया, मरीच, सारे मसाले, थोड़े से गरम मसाले भी हम डाले हैं। इधर देखिए मेरा चावल ये बन के तैयार है।
और ये पाँच मिनट हो गया है, ये तो बिल्कुल पूरी तरह से सीज गया है और इसका तेल भी बाहर आ गया है। तो हम जो अब इसका ग्रेवी तैयार करके रखे थे दही और बेसन वाला, वो भी इसमें डाल दिए हैं। और ये देखिए इसमें उबाल आ गया है तो हम इसके सारे बनाए हुए सारे पकौड़े थे हमारे सब इसमें हम डाल दिए हैं। और इस इस पकौड़े को अच्छे से चला करके इसे दस मिनट तक के लिए पकाएँगे। हम इसे पाँच दस मिनट से ज़्यादा नहीं पकाएँगे, नहीं तो ये पूरी तरह से गल जाएगा। तो हमारा पाँच मिनट हो गया है और देखिए मेरा कढ़ी का क्वांटिटी भी थोड़ा कम हो गया है और ये पूरा थिक हो गया है। तो हमारा कढ़ी बड़ी बन के तैयार है। तो चलिए हम अब अपना प्लेट लगा लेते हैं। अभी मेरे घर में कोई भी नहीं है, सिर्फ मैं ही हूँ। तो ये प्लेट मैं अपने लिए निकाल रही हूँ। आज तो मैं सिर्फ कढ़ी और चावल ही बनाई हूँ और कुछ बनाई नहीं हूँ। हाँ, सुबह में सब्ज़ी बनाई थी बच्चों को टिफ़िन के लिए, तो वो सब्ज़ी है, कढ़ी चावल है। तो ये एक प्लेट में हम कढ़ी भी निकाल लिए हैं और हमारा प्लेट देखिए बन के तैयार है, कढ़ी चावल और सुबह की सब्ज़ी और सलाद। और वह मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब।